नमस्कार, पेश आज का News Point में और विज्ञान प्रकाश। बात इस बात को लेकर कि Bihar का चुनाव अब अपना जोर जिसे कहते हैं वो पकड़ चुका है। बड़ी सिंपल सी बात मैं रखूंगा, मैं अपने आप को कभी भी विशेषज्ञ नहीं मानता हूं Bihar की राजनीति का, लेकिन अगर आप ये घोषणा पत्र देखें, ये घोषणा पत्र देखें, सारे प्रिंट आउट्स दिए गए हैं, दिन भर से मैं मेलों के माध्यम से इसे पढ़ रहा हूं, तो <clears throat> इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि दोनों जो गठबंधन है, एक BJP लेड और एक नीतीश कुमार और लालू लेड, दोनों इस बात का दावा कर रहे हैं कि वो Bihar का विकास कैसे कर देंगे या Bihar के विकास के लिए वो क्या-क्या कर देंगे। पॉइंट ये है कि जाति के बगैर ये चुनाव होता नहीं नजर आता, ये बड़ी स्पष्ट सी बात है। भाषणों में सबसे ज्यादा जाति नजर आती है और घोषणाओं में सबसे ज्यादा विकास नजर आ रहा है। हम थोड़ा सा टटोलने की कोशिश करेंगे क्योंकि Bihar जो है एक पिछड़ा प्रदेश है, ये सब मानते हैं, और इसमें जो बड़ा बदलाव लाएगा या बदलाव लाने की हकीकत की सूरत बताएगा उसके लिए ज्यादा बेहतर हो सकता है ये चुनाव। लेकिन सच्चाई सामने लाई है तो सब कुछ पूरे गठबंधन किस बात पर बने हुए हैं, जाति पर बने हुए हैं। और बात किस चीज की लेकर कर रहे हैं, narendra modi से लेकर नीतीश कुमार, विकास की, Bihar को और बदलने की। सबसे पहले आज BJP ने अपना विजन डॉक्यूमेंट रखा है, तो सबसे पहले उसकी ये रिपोर्ट हम देखते हैं, फिर अपनी खास मेहमानों के साथ आगे अपनी चर्चा को बढ़ाएंगे।
पचास हजार छात्रों को लैपटॉप, पाँच हजार लड़कियों को स्कूटी, दलितों महादलितों को रंगीन टीवी और गरीब घरों को साड़ी धोती। ये Bihar में BJP का सियासी शोरूम है। इसमें make in Bihar, digital Bihar और स्वच्छ Bihar के साइन बोर्ड भी दिख रहे हैं। Bihar के लिए BJP के विजन डॉक्यूमेंट में इन सब के अलावा हर भूमिहीन को घर बनाने के लिए जमीन, हर थाने में सीसीटीवी, हर शहर में पुलिस कमिश्नरी, नई यूनिवर्सिटी, मेडिकल कॉलेज और लॉ कॉलेज, फिल्म निगम और तीन शहरों में कोचिंग हब बनाने की बात है। इन सबके साथ BJP Bihar को उसके पिछड़ेपन से निजात दिलाएगी।
ये तीनों से ये पूछना कि पिछले अड़सठ वर्षों में एक के बाद एक आपको अवसर मिला, इस पिछड़ेपन की आर्थिक स्थिति से Bihar को निकालने के लिए आप लोगों ने क्या किया?
सिर्फ आर्थिक ही नहीं, धार्मिक तौर पर जज्बाती मुद्दों पर भी BJP की नजर है। वहां गंगा किनारे आरती हुआ करेगी, गोपालन निदेशालय बनेगा, युवाओं और महिलाओं की सुरक्षा के इंतजाम तो होंगे ही।
Roads, highways, education, agro based industries, पानी, बिजली और उन साधनों का सबसे अधिक लाभ जो आर्थिक सामाजिक दृष्टि से सबसे कमजोर है उनको मिले, ये इस दृष्टि पत्र का मूल उद्देश्य है।
पंचायत सदस्यों को ज्यादा भत्ता देने से लेकर पत्रकारों को लैपटॉप देने तक के वादे वाले इस विजन डॉक्यूमेंट के एक एक मुद्दे पर महागठबंधन ने सवाल किए।
कलर टीवी बेशक दे दो, लेकिन कलर टीवी कौन देखेगा? भूखा आदमी जो भूखा है, पहले तो पेट और उसकी जो रोज की ज़िंदगी ठीक और बेहतर बने।
भागवत साहब बैठते हैं जो उनकी पैतृक संस्था के सबसे बड़े पितामह हैं, वो बैठ के कहते हैं कि आरक्षण की समीक्षा करो। कैसी समीक्षा करो? कुलीन समीक्षा करो और तमाम पिछड़े दलितों, महादलितों को हक से महरूम कर दो। ये उनका विजन है।
उसको अगर चार शब्दों में कहूं तो उतरा चेहरा, उतरा चेहरा राग बेजार, उतरा चेहरा राग बेजार, हारेगी भाजपा जीतेगा Bihar.
Bihar को जंगल राज से मुक्त कराने का वादा BJP कर रही है। नीतीश ने अगर साइकिल दी तो BJP स्कूटी देने का वादा कर रही है। दरअसल चुनावों से ठीक पहले हर एक राजनीतिक पार्टी विकास का मुद्दा उठाती है, लेकिन उन वादों पर कायम नहीं रह पाती, क्योंकि अगर वो वादे पूरे कर दिए जाते तो हमारे देश की तस्वीर आज कुछ और होती। पटना से कैमरा पर्सन मनोज के साथ नीता शर्मा, NDTV इंडिया के लिए।
तो बड़ा दिलचस्प साहब सुन रहे हैं ना, जब वादों का मौसम आता है तो पॉलिटिकल पार्टीज क्या भाषा बोलती हैं, तो साइकिल से लेकर स्कूटर तक का वादा और लैपटॉप से लेकर टीवी तक का वादा। इस बहस को चालू करने से पहले आपको एक छोटी सी बात बताता हूं। 2012 में यूपी में चुनाव हुआ था। Bihar की तरह यूपी के भी बहुत अंश पिछड़े हुए हैं बहुत बुरी तरह से। अखिलेश यादव सरकार ने लैपटॉप देने का वादा किया, लैपटॉप दिए भी गए। हाल में वो आर्थिक कारणों से जो नीति है वो कहीं पर रुक गई। समझ रहे हैं? एक समय इनके भी साथी थे मुलायम सिंह यादव, लालू और नीतीश के गठबंधन के। अब BJP लैपटॉप देने की बात कर रही है, तो अब समझ में ये आ रहा है कि एक छोटा सा आंकड़ा आपको बस बता दूं, ज्यादा उसके बाद Bihar की तस्वीर पर आप सब जानते हैं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, कि नीति आयोग के हिसाब से अभी भी तैंतीस दशमलव सात फीसदी लोग वो गरीबी की रेखा से नीचे रहते हैं Bihar में, झारखंड और छत्तीसगढ़ के बाद। समझ गए आप? तैंतीस दशमलव सात फीसदी लोग गरीबी की रेखा से नीचे रहते हैं सरकारी आंकड़े नीति आयोग के हिसाब से। मेरे साथ खास मेहमान मौजूद है, मेरे साथ जीवीएल नरसिम्हा राव है जो भारतीय जनता पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सीनियर लीडर केसी त्यागी साहब है जनता दल यूनाइटेड के, वो जनरल सेक्रेटरी भी हैं। संजय सिंह हैं जो कि पॉलिटिकल एडिटर है फर्स्ट पोस्ट के, और मेरे साथ अशोक सिंह जी हैं जो कि लीडर हैं RJD के। दोनों तरफ से केसी त्यागी साहब, आपसे पूछना चाहूंगा, मैं हमेशा आपको इंट्रोड्यूस करते वक्त अपने प्रोग्राम्स में कहता हूं कि आपने बहुत सारी और बहुत लंबे अरसे से सियासत देखी है।
बहुत धन्यवाद आप thank thank you very much.
ये ये Vikas विकास के नाम पर जो ये वादों की राजनीति होती है, ये कितनी सही है और कितनी खोखली है, ये कोई भी करे।
अभिज्ञान जी, आपने बहुत अच्छा किया। मैं तो इसी से शुरुआत करना चाह रहा था।
हाँ।
पिछले अड़सठ साल से जितने भी चुनाव घोषणा पत्र जारी हुए हैं, अधिकांश में वायदे किए गए हैं, पूरे नहीं किए गए हैं।
हम्म। हम्म।
आपके लोकप्रिय चैनल के माध्यम से तो मैं चाहूंगा कि इसको कानूनी जामा पहराया जाए।
हम्म।
जो चुनाव घोषणा पत्र में लिखा जाए या विजन डॉक्यूमेंट में आए, वो कानूनी दायरे में आना चाहिए।
हम्म। हम्म।
इस समय सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत रोचक याचिका विचाराधीन है, जिसमें किसानों के एक संगठन ने सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि भी आपने चुनाव में कहा था कि जो किसानों को फसल का लागत मूल्य है उसमें 50 परसेंट करके देंगे, तो क्यों नहीं दे रहे हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो केंद्र सरकार की तरफ से जवाब दिया गया है कि अगर ये दिया गया तो बाजार फेल हो जाएगा।
हम्म।
तो उन संगठनों ने कहा है कि भाई सभी पार्टियों के लिए है ये, मेरे मित्र बुरा ना मानेंगे, तो इसको कानूनी कानूनी दायरे में लाओ कि जो कहा है उसको निभाओ, वरना आपके खिलाफ कार्रवाई होगी।
हम्म। हम्म।
चूंकि इस समय क्या हो गया है, इतने लोग लुभावन नारे बाजार में आ गए हैं जिसको निभाना किसी भी राजनीतिक दल के लिए मुश्किल है, इसलिए वायदे उतने करो जितने निभा सकते हो।
हम्म। हम्म। बहुत अच्छा पॉइंट रखा है केसी त्यागी साहब आपने।
मेरा दूसरा ये
मैं मैं आपको इसलिए इंटरप्ट कर रहा हूं क्योंकि मैं बहुत सालों से इस बात को कह रहा हूं कि bad politics makes for bad economics and vice versa, यानी कि खराब सियासत खराब अर्थशास्त्र को भी जन्म देती है। और सरकारें जब इस तरह के वादे करती है उनको कोई इल्म नहीं होता कि इनको पूरा करने के लिए पैसा कहां से आएगा, रेवेन्यू कहां से आएगा। मैंने इसीलिए अभी उत्तर प्रदेश का उदाहरण दिया जहां पर एक समय बड़ी ड्रामेबाजी की स्कीम थी ये लैपटॉप बांटना, और अब कहा जा रहा है कि भाई वो कुछ खास ही बच्चों को मिल पाएगी क्योंकि पैसे की आर्थिक दिक्कत है। ये कोई कैलकुलेशन मूलतः करता ही नहीं है कि इसके पीछे की इकोनॉमिक्स क्या होगी।
अभी अभी ज्ञान जी कई राज्यों में इतने लोक लुभावन नारों के बजट बन गए हैं जो उस राज्य का रेवेन्यू भी नहीं है।
जी। हम्म हम्म सही बात है सही बात है।
तो कैसे पूरा होगा?
हम्म हम्म
तो इसलिए राजनीतिक दलों को उतने ही दावे और वायदे करने चाहिए जिसको वो निभा सकते हो आराम से।
हम्म
अब जैसे Bihar का चुनाव, ये एक हिस्टोरिकल चुनाव हो गया, क्या ये कोई Bihar तक सीमित नहीं रहा है, ये भाजपा गठबंधन के मित्र भी जानते हैं और हम भी जानते हैं।
हम्म हम्म
और इस चुनाव के बड़े नेशनल कॉन्सिक्वेंसेज होंगे उनके लिए भी हमारे लिए भी।
हम्म हम्म
लेकिन आज जो विजन डॉक्यूमेंट जारी हुआ है और एक विजन डॉक्यूमेंट नीतीश जी ने जारी किया, मैं चाहता हूं कि बगैर कटुता पैदा किए, बगैर आरोप प्रताप प्रत्यारोप लगाए, इस पर एक एकेडमिक और इंटेलेक्चुअल डिबेट होनी चाहिए कि ये जो चुनाव में वायदे हम लोग कर रहे हैं कैसे निभाएंगे।
हम्म हम्म
तो मैं पहले शुरुआत अपने से करना चाहता हूं, चूंकि हमारे मित्रों के आरोप रहते हैं।
हम्म
आज Bihar के अंदर 3200 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है। I am on record on saying.
हम्म
2006 में ये 500 मेगावाट भी नहीं थी, इतना डेवलपमेंट हुआ है।
हम्म
आज पैंसठ हजार किलोमीटर का हम लोगों ने national highway structure, state highway structure बना के तैयार किया है।
हम्म हम्म
साढ़े छह सौ से ज्यादा पुलों का हमने निर्माण किया है।
हम्म
जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर हैं, which is the first casualty in the rural areas, particularly in the backward areas, वहां पे दस दस पांच पांच मरीज जाते थे।
हम्म हम्म
अभी ज्ञान जी आपकी जानकारी के लिए आप Bihar में जाएंगे, कई हजार मरीज आज प्राथमिक शिक्षा केंद्र विजिट कर रहे हैं।
ठीक है।
पैंतीस परसेंट का आरक्षण हमने महिलाओं को पहले से दे के रखा हुआ है और अपने चुनाव घोषणा पत्र में भी उसको रिपीट किया है।
हम्म
कोई लड़की नहीं है जो बगैर साइकिल के और सरकार के द्वारा दी गई पोशाक में वो विद्यालय ना जाती हो।
हम्म
हमारे मित्रों ने कहा नहीं हम स्कूटी देंगे, यानी कि पेट्रोल का खर्चा और बढ़ेगा।
हम्म
जो वहां पर आतंकवादी गतिविधियां रहती थी कास्ट और क्लास के कॉन्ट्राडिक्शंस को लेकर के, हमने स्पेशल कोर्ट बनाई और we are proud of it कि पचपन हजार लोगों को हमने मैंडेटरी किया एसएचओ के लिए, जो पुलिस का अफसर होता है कि जो गवाह है उसको कोर्ट में ला करके मुजरिम को सजा दिलाना तुम्हारा काम है।
हम्म हम्म
हमने सीआरपीसी में अमेंडमेंट करके ऐसा कानून बनवाया कि जो भ्रष्ट अफसर है उसकी संपत्ति जब्त की जाएगी और वो गरीब लोगों के विद्यालय के रूप में बनी जाएगी, जिसमें दर्जनों बड़े अधिकारियों की संपत्ति जब्त की गई।
ठीक है।
तो हमने काफी कुछ करने का प्रयास किया है और हमारा विजन डॉक्यूमेंट है और इस बात के लिए नीतीश कुमार जी जाने जाते हैं कि हम और भी अच्छा अच्छा करना चाहते हैं, जिसमें सबसे बड़ा जो काम है वो चार लाख रुपए हायर स्टडीज के लिए हर स्टूडेंट को दिए जाएँगे।
हम्म जी। हम्म।
यह हमारा वचन है, हम इसको निभाएँगे भी। दूसरा ये है कि हम लोग जो हैं विद्यालयों में वाईफाई का भी इंतजाम कराएँगे और 500 करोड़ रुपए यंग एंटरप्राइज।
ठीक है। सर, आप अपने पॉइंट एक, एक मैं मैं त्यागी जी आपके पास वापस आऊँगा। मैं आप अपने अपने आप अपने अपने पॉइंट्स रखें, मैं वापस आऊँगा।
जी
जीवीएल नरसिम्हा राव बहुत देर से हाथ खड़ा कर रहे हैं, वो कुछ कहना चाहते हैं। आपने एक बड़ा अच्छा बुनियादी पॉइंट उठाया था कि जो वादे होते हैं क्या इसके पीछे की आर्थिक स्थिति को राज्य समझते हैं। जीवीएल, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
अभिज्ञान जी, आप मुझे इतना ही समय दीजिए जितना त्यागी जी को दिया है, और उनके गठबंधन से दो नेता भी मौजूद हैं। और आज जो चर्चा का विषय है, जो चुनावी, यदि मैनिफेस्टो को हम लीगल स्टेटस देना चाहते हैं, उसका मैं उसका नहीं, सुन लीजिए, सुन लीजिए त्यागी जी,
नहीं, संजय सिंह, संजय सिंह गठबंधन में नहीं है।
हाँ, एक मिनट, हाँ मैं दूँगा आपको समय, आप, आप बोलिए जीवीएल नरसिम्हा राव साहब।
किस हद तक हमारे विजन डॉक्यूमेंट का असर, किस हद तक आ, हमारे विजन डॉक्यूमेंट मनोबल त्यागी जी का गिराया है, वो जिस प्रकार के लंबे लिस्ट पढ़कर सुना रहे हैं, इससे स्पष्ट जाहिर होता है। लेकिन जो लंबे लिस्ट आप गिना रहे हैं, ये जनता के मन में कहीं भी जनता इसको एक्सेप्ट नहीं कर रही है। खुद नीतीश कुमार जी की जिले से नालंदा में जो आज की खबरें हैं, पत्र न्यूज़पेपर्स के माध्यम से जो खबरें हैं, स्पष्ट जाहिर होता है कि उनके खुद अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग, अपने जिले के लोग, 250 विलेजेस के लोग उनको नकारा है jdu को। और नीतीश कुमार जी की सभाएँ में जो लोग आते हैं वो उनके खिलाफ कोई डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं या कुछ जगह मोदी जी मोदी जी करके नारा नारा दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आप Bihar की जनता को संतुष्ट करने में बड़े पैमाने पर फेल साबित हुए हैं, ये वहां की वातावरण ही बताता है। जहां तक हमारी प्रॉमिस का सवाल है, ऐसा कौन सा प्रॉमिस है आज के विजन डॉक्यूमेंट में?
हाँ हाँ
मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं, ऐसा कौन सा हमारी जो वादा है जो आपको लगता है संभव नहीं है?
हम्म हम्म
जो लैपटॉप की बात कर रहे हैं, आप पूरा विजन डॉक्यूमेंट को देख लीजिएगा, शायद आपने पूरी तरह इसको पढ़ा नहीं।
हम्म हम्म
हमने स्पष्ट रूप से कहा है केवल ये पचास हजार तक लैपटॉप को बांटा जाएगा मेरिटोरियस स्टूडेंट्स के लिए।
हम्म
क्या ये एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए?
हम्म, हम भी पचास हजार ही कह रहे हैं, क्योंकि आपने कहा ना शायद आपने ठीक से पढ़ा नहीं है।
नहीं, पचास हजार का
पढ़ा, मैं आपको बहुत सारे पॉइंट्स इसके गिना सकता हूँ जीवीएल नरसिम्हा राव।
नहीं, नहीं अभिज्ञान जी, नहीं पचास, नहीं नहीं पचास हजार का खर्चा कितना होगा बताइए?
नहीं नहीं नहीं, एक एक हाँ हम्म
पचास हजार लैपटॉप का आज आप मार्केट में भी खरीदेंगे, रिटेल में भी खरीदेंगे, वो डेढ़ सौ दो सौ करोड़ से ज्यादा नहीं होता है।
हम्म हम्म
बस जब, जब इतने बड़े पैमाने पर खरीदते हैं, आप इसको काफी सस्ते दाम पर खरीद सकते हैं।
हम्म हम्म
बट लेकिन आइडिया इसके पीछे ये नहीं है कि लोक लुभावन कोई प्रॉमिस नहीं है।
हम्म हम्म
इसको एजुकेशन को बढ़ावा देने का, मेरिट को रिकॉग्नाइज करने की जो एक सोच है इसके पीछे वो है।
हम्म हम्म
और जहां तक स्कूटी की सवाल है वो भी सीमित है, अच्छे पढ़े लिखे युवाओं के लिए, बालक और बालिका के लिए ये एक, एक इंसेंटिव के रूप में एजुकेशनल मेरिट को इंसेंटिवाइज करने के लिए ये स्कीम है। इसमें कोई ऐसा कोई नहीं है। और जहां तक एग्रीकल्चर के सवाल है, अब देखिए हमने जो प्रोमिसेस किया है, ऐसे कई प्रोमिसेस हैं हम दूसरे राज्यों में निभा रहे हैं जहां हम सत्ता में हैं।
हम्म हम्म। एक छोटा सा बस पॉइंट पूछना चाह रहा था, एक मिनट एक मिनट जीवीएल नरसिम्हा राव साहब, क्योंकि आपने शुरुआत में आपने आप लोग भूमिका बांध देते हैं कि अरे आपने त्यागी जी को इतना समय दिया तो मुझे भी इतना समय दीजिए।
अब देखिए
मैं एक छोटा सा पॉइंट नंबर तीन जो है वो ये है कि पावर पर आप जानते हैं बिजली के विषय पर मैं बड़ा काम करता हूं। जरा एक सिंपल सा पूछना चाह रहा हूं, अभी ना आलोक सिंह ना संजय सिंह के पास जा पाया हूं कि एक साल के अंदर हर गांव खेत में बिजली पहुंचा दी जाएगी। जरा इसकी व्यवहारिकता, प्रैक्टिकलिटी समझाएंगे मुझे, और ये कैसे होगा?
ये पॉइंट नंबर टू में फीडर सेपरेशन की बात किया गया और फॉडर,
जी, पॉइंट जो मेरे पास आपका प्रिंट आउट है विजन डॉक्यूमेंट का, उसमें जो तीसरा पॉइंट है उसको सिर्फ उसको बिजली से जुड़ा है या आपके 50 पॉइंट इसमें लिखे हुए हैं, बहुत सारे पॉइंट अब एक टीवी कार्यक्रम में नहीं आ सकते।
हाँ देखिए फीडर, नहीं नहीं दो, हाँ जी
मैं सिर्फ इतना पूछना चाह रहा हूं कि देखिए आंकड़े जो है वो नीतीश कुमार की गवर्नमेंट के अचीवमेंट के भी बहुत खराब है, लेकिन आप जरा बताइए कि आप एक साल में हर गांव खेत में बिजली पहुंचा देंगे।
मैं दो और तीन, अभिज्ञान जी मैं आपको हाँ
तैंतीस दशमलव सात फीसदी पॉवर्टी का आज के फॉर्मूले के हिसाब से, नीति आयोग के आंकड़ों के हिसाब से गरीबी की रेखा से नीचे लोग रहते हैं Bihar में। बस इतना सा बताइए आप।
हाँ नहीं नहीं आप इसी feeder separation point number two and three को आप जोड़ कर देखिए।
हम्म
जब आप फीडर सेपरेशन करेंगे डोमेस्टिक सप्लाई के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, जब आप 12 घंटे की हम बात कर रहे हैं, हर खेती के लिए बिजली का कनेक्शन उपलब्ध रहेगा, पर लेकिन बिजली को लेने के लिए वहां मोटर खरीदना पड़ सकता है, उस तरह के खर्चे किसानों को करना पड़ेगा।
हम्म
बट लेकिन बिजली की जो अवेलेबिलिटी जो आज उपलब्ध नहीं है Bihar में, वो स्थिति बहुत बेहतर नहीं हुई है।
हम्म
आज भी डोमेस्टिक सप्लाई का इलेक्ट्रिसिटी का सिचुएशन भी खराब है, एग्रीकल्चर का भी खराब है। तो हम चाहते हैं क्योंकि एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने से
मैं पढ़कर सुना रहा हूं, मैं इसलिए मैंने कहा ना कि एक अलग बहस हो रही है। एक, एक मिनट में मैं जल्दी से उसके बाद में आऊंगा। मैं जाना चाहता हूं संजय सिंह और आलोक सिंह जी के अशोक सिंह जी के पास। आपने जो पॉइंट नंबर टू में लिखा है, पढ़ के सुना देता हूं। आगामी तीन वर्षों में कृषि कार्य के लिए अलग फीडर के माध्यम से कम से कम 12 घंटे बिजली उपलब्ध कराई जाएगी, जबकि घरेलू स्तर पर 24 इंटू सेवन बिजली उपलब्ध कराई जाएगी। ये बहुत बड़ा प्रॉमिस है बिजली को लेकर जीवीएल नरसिम्हा राव साहब, आप अच्छी तरह से समझते हैं।
अभिज्ञान जी, नहीं नहीं, मैं आपकी बात
ये दोनों पॉइंट्स को अगर आप जोड़कर देखिए तो इसका मतलब आप कह रहे हैं तकरीबन 80 से ज्यादा फीसदी इलाका Bihar का अगले दो से तीन साल में आप वहां बिजली पहुंचा देंगे।
नहीं नहीं, मैं एक एक इसको मैं
जी।
अभिज्ञान जी, यही यही हमने करके दिखाया है दूसरे राज्यों में।
हम्म।
अब मध्य प्रदेश में देखिए 24 घंटा बिजली अवेलेबल है घरेलू इलेक्ट्रिसिटी के लिए और जो किसानों के लिए, इसीलिए हम मध्य प्रदेश में लगातार 20 परसेंट एग्रीकल्चरल ग्रोथ हम रजिस्टर कर रहे हैं।
हाँ। ठीक है। हम्म। हम्म।
और और इसके साथ साथ जो ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट की जो बात कर रहे हैं किसानों की ऋण की, वो हम दे दे चुके हैं।
जी। देखिए इस वक्त इस वक्त जो स्क्रीन पर ग्राफिक्स आ रहे हैं, जरा वो एक एक मिनट जीवीएल साहब, एक मिनट, अब मैं लंबा कार्यक्रम नहीं कर सकता खाली इस इस विषय पर अकेले, क्योंकि ये डिटेल्स का विषय है और आप जानते हैं मैं आर्थिक मसलों पर बहस करता हूं।
हम मध्य प्रदेश में दे रहे हैं, आज भी दे रहे हैं।
ग्रामीण इलाकों में नब्बे फीसदी के करीब बिजली की उपलब्धता नहीं है, अलग अलग समय चरणों को इसको अगर देखें, और आज की स्थिति में सोलह दशमलव चार फीसदी घरों में सिर्फ बिजली है। आपका जो प्रॉमिस है वो तीन साल में इसको यू टर्न करने का है। मैं अब यहां पर लाऊंगा संजय सिंह को। एक मिनट संजय सिंह, क्या वो एक मिनट एक मिनट समय एक जर्नलिस्ट को लाना बहुत जरूरी है जो Bihar को कवर कर रहे हैं।
अभिज्ञान जी, संभव है ये।
संजय सिंह, क्या ये बुरी तरह से ओवर populism, ज्यादा लोकप्रिय होने की प्रोमिसेस कर रहे हैं दोनों साइड्स?
देखिए अभिज्ञान, आज का जो विजन डॉक्यूमेंट है नीतीश जी का, वो एक रिजॉल्व था, निश्चय पत्र उसको वो कहते थे, और उसमें इस तरह की प्रोमिसेस नहीं है।
हाँ।
आज का अगर जो विजन डॉक्यूमेंट देखेंगे तो उसमें तीन चीज जो अनाउंसमेंट जिस तरह से किया गया उसमें तीन बिंदु थे। एक, नीतीश कुमार का जो सुशासन बाबू का जो क्लेम, जो प्रोनाउंसमेंट है उसको वो डिमोलिश करना चाह रहे थे अरुण जेटली। दूसरी चीज अगर डिटेल्स आप देखेंगे तो एक चीज इसमें से निकल करके आती है कि जो महागठबंधन का अरिथमेटिक साइड स्ट्रांग दिखता है उसको काउंटर करने का एक प्रयास है कि हर सेक्शन ऑफ सोसाइटी के लिए आपने वो चांद दिखाने का प्रयास किया है। उसमें basically they have promised moon, वो उसकी डिलीवरी की जो का जो सवाल केसी त्यागी उठा रहे थे वो एक रेलिवेंट सवाल है, वो हर पार्टी को सोचना चाहिए। अगर जो चीज जैसे आप बिजली की बात कर रहे थे, ये एक चीज अच्छी है कि ठीक है, मान लीजिए किसी चीज को आप इंसेंटिवाइज करते हैं मेरिट के हिसाब से तो ठीक है, स्कूटी मिलना चाहिए लड़कियों को, लड़कों को लैपटॉप मिलना चाहिए, लड़कियों को लैपटॉप मिलना चाहिए। लेकिन अगर कॉस्ट के वेरिएशन पे अगर जाएंगे तो मान लीजिए अभी तक मुझे ये क्लैरिटी नहीं है कि ये पांच साल में पचास दी जाएगी या पांच साल में दो लाख पचास हजार दी जाएगी, या स्कूटी पांच से पांच हजार पांच साल में दी जाएगी या पच्चीस हजार दी जाएगी। ठीक है, ये एक अलग मुद्दा वो इंटरेस्टिंग हो सकता है डिबेट का, क्योंकि मोदी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं।
लेकिन इसमें कई सारे चीजें, जैसे सारी धोती का फ्री डिस्ट्रीब्यूशन गरीबों के लिए। अब जो फिगर आप कोट कर रहे हैं बिलो बीपीएल का, हमारे देश में जानते हैं कि कितनी सारी घटनाएं ऐसी हो चुकी हैं जहां सारी धोती के डिस्ट्रीब्यूशन पे क्या-क्या हुआ है। अगर BJP ये प्रॉमिस करती है, अगर उनकी सरकार आती है, कई सारे राइडर्स हैं, उसमें अगर सचमुच BJP ऐसा कर पाती है, इस तरह का एडमिनिस्ट्रेशन दे पाती है और सही में फ्री दे पाती है, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन उसके साथ किसी तरह के मतलब हमेशा ये चुस्त रहना होगा कि किसी तरह की घटना हो सकती है। जो राइडर है वो डेविल इन डिटेल एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा है जो अभी किसी ने मुझे दिखाया आपके यहाँ ही, वो ये है कि जो ऋण दिए जाएंगे, सरकारी ऋण, उसमें मोदी का जो स्वच्छ भारत अभियान है वो एक इंटरेस्टिंग स्पिन लेता है। उसमें ये कहा जा रहा है कि वो ऋण उन्हीं को मिलेगा जो लोग जो लोग अपने घर में शौचालय बनवाएंगे। ऐसे देखिए तो बहुत अच्छी बात है, घर में शौचालय बनवाएं, इंसेंटिवाइज करें और उनको ऋण दे।
जी जी।
लेकिन हमारी सोसाइटी में बहुत सारे ऐसी फैमिलीज हैं जिनके पास जमीन नहीं है। पांच डेसिमल जमीन जब मिलेगी तब मिलेगी। बहुत अच्छे सपने हैं, बहुत अच्छे वादे हैं, मैं उसको कहीं कंटेस्ट नहीं कर रहा हूं।
75.8 परसेंट संजय सिंह जी, पचहत्तर दशमलव आठ फीसदी जो घर है, जिन्हें हम अंग्रेजी में हाउस होल्ड्स कहेंगे, मैं आप सब लोग अंग्रेजी भाषा अच्छे से समझते हैं, उनमें टॉयलेट नहीं है। ये 2011 की जनगणना, उसके बाद के आंकड़े उपलब्ध नहीं है।
सही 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 बात है, आप सही कह रहे हैं।
मान लीजिए इसमें से 10 फीसदी हम कम कर सकते हैं तो 75.8 परसेंट इसीलिए मैंने मूल प्रश्न संजय सिंह आपसे पूछा था कि अति लोकप्रिय वादे क्या दोनों साइड्स कर रही हैं?
अब इसमें अभिज्ञान में एक चीज कहना चाहता हूं, बिल्कुल कर रही है अभिज्ञान, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ठीक है, ये प्रोमिसेज इस समय मुझे जो समझ में आता है उनकी अरिथमेटिक को काउंटर चैलेंज करने के लिए, काउंटर करने के लिए, ताकि सबको लगे कि, लेकिन लेकिन ये जो है अभिज्ञान, एक सेकंड
ठीक है, उनकी अरिथमेटिक को मैं एक, एक मिनट, ठीक है, स, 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 संजय संजय मैं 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 एक मिनट अशोक सिंह जी को लाऊंगा यहां पर। केसी त्यागी साहब को भी बहुत गंभीर प्रश्नों के उत्तर।
अभिज्ञान, एक सेकंड में एक बात कह रहा हूं, वो पूरी कर लूं।
हाँ हाँ प्लीज।
ये जैसे मुद्रा बैंक से ऋण देने की बात है तो उसमें ऐसे ही घर परिवार आते हैं जिनके घर शायद टॉयलेट नहीं होता, तो अगर ये कंडीशन अटैच्ड होगी तो मेरे ख्याल में फिर वो बड़ी चीज होगी।
हम्म हम्म ठीक है, फिर वो अशोक सिंह जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं, केसी त्यागी और आप एक अलायंस में हैं, बहुत सरल सरल आंकड़े हैं, मैं आंकड़ों में फंसाना नहीं चाहता किसी बहस को, लेकिन आप सिर्फ चार दशमलव छह फीसदी है, यह सवाल बाद में केसी त्यागी साहब के लिए भी होगा, सड़कों का सड़कों का होना Bihar में अगर हम उसके किसी राष्ट्रीय एवरेज से 8.7 परसेंट जो बनता है, आठ दशमलव सात फीसदी, उससे तुलना करें तो क्या बदला है Bihar में जिसके लिए आपको वोट डाल दिया जाए?
देखिए, आप ये पूरी बहस अभी मैं सुन रहा था, चाहे केसी त्यागी जी ने जो मुद्दे उठाए वो बड़े महत्वपूर्ण मुद्दे थे, संजय जी ने कहे, नरसिंहा राव जो बोल रहे हैं, ये जो विजन है ये पूरी तरह दृष्टिबाधित विजन कहें, पत्र कहें इसको, हम इसको किसी तरह के विजन नहीं मान रहे हैं। इसमें कहीं कोई यथार्थ सिस्टम है ही नहीं। एक डपोरसंक और झूठ के पुलिंदे का माहौल बनाया गया। इस Bihar की जनता को ठगने का और छलने का काम करने का काम शुरुआत की गई। निश्चित तौर पर सभी राजनीतिक दलों को जो केसी त्यागी जी की मंशा है उस पर अहम भूमिका निभानी चाहिए कि इस तरह के जो छला जा रहा है तमाम चीजें, नीतीश जी का जो विजन था, चाहे सड़कों पर हो, स्कूल पर हो, चाहे शिक्षा पर हो, चाहे लालू जी का रहा हो विजन, सबके विजन देखते चले आए। नब्बे में लालू जी ने जो विजन किया था, जो उठाया था मुन्नी चली गांव की ओर, उन्होंने वो शिक्षा पे ध्यान दिया था, स्वच्छ सफाई अभियान का ध्यान दिया था, उन्होंने बच्चों की पढ़ाई के लिए कहा एक रुपए प्रोत्साहन राशि।
2004 और 2005 के आंकड़ों के हिसाब से जरा सुन लीजिए अशोक जी, 2004 और 2005 के आंकड़ों के हिसाब से, सरकारी आंकड़ों के हिसाब से चौवन फीसदी लोग, 54% जो Bihar की जनता थी वो गरीबी की रेखा से नीचे रह रही थी।
जी। जी।
ये 2004 और 5 के ये औपचारिक आंकड़े, जो आप विजन की बात कर रहे हैं लालू यादव के और नीतीश कुमार के, तो वो भी सुन लीजिए।
नीचे थी जी। जी, उस उस पे उस पे विजन नहीं, लालू जी के विजन की शुरुआत हुई थी।
हाँ।
नीतीश जी और लालू जी का विजन क्लियर है और यथार्थ पे है।
हाँ।
ये जो इनका जो पत्र बना है ये पूरी तरह उस व्यक्ति ने बनाया जिसको Bihar के भौगोलिक ज्ञान भी नहीं, न किसान न खेतिहर न कहीं उसके इशू पर कहीं कोई चर्चा नहीं, केवल एक डपोर शंख जैसा माहौल बना रहा है, झूठे वादों का एक विजन दिया गया है।
हाँ। एक एक पॉइंट बताइए जरा जिस जिसके हिसाब से आपका विजन ज्यादा व्यवहारिक है।
इसको हम बिल्कुल
मेरे पास तमाम आंकड़े हैं यहां पर बताने के लिए जो Bihar के सो कॉल्ड विकास को बुरी तरह से क्वेश्चन करते हैं, बुरी तरह से सवाल उठाते हैं।
अभी हाँ। जी। जी।
और ये सब मैं 2011 की आखिरी सेंसस के आधार पर लिए आंकड़ों में, सब में आप पांच पांच दस दस परसेंट अपना अचीवमेंट जोड़ लीजिए।
स, सबसे बड़ा सब सब सबसे बड़ा सबसे बड़ा मैं सबसे बड़ा बताता हूं कि Bihar की जनसंख्या के हिसाब से अभी विजन बना ही नहीं।
हाँ।
जातिगत आधार पर जब तक हम जनगणना नहीं करेंगे, जातिगत आधार पर जनगणना नहीं करें, हम कैसे हमारा विजन उस इशू पर उनके हक और हुकूक की बात करेंगे? हम किन लोगों की बात कर रहे हैं?
ठीक है। हम्म।
हम जो भी इनकी बातें हो रही हैं, जो भी इनका विजन है, अभी संजय सिंह ने उठाया कि जिसके घर में शौचालय नहीं होगा वहां पर हम ऋण नहीं देंगे।
नहीं नहीं, आप गोल मोल बातें कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है आप पब्लिक मीटिंग में बोल रहे हैं।
तो ये एक तरह गोलमोल नहीं, नहीं, पब्लिक मीटिंग नहीं, मैं सही अभिज्ञान जी, अभिज्ञान जी, जी जी अभिज्ञान जी,
नहीं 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 सुनिए ना एक मिनट अशोक सिंह जी, जरा सुन लीजिए प्लीज मेरी बात जरा ध्यान से। 2000, एक मिनट, जो अवेलेबल आंकड़ा है मैं क्यों अपनी तरफ से असेसमेंट बताने लगूं। चार दशमलव चार फीसदी घर, आपको मैंने बताया पचहत्तर फीसदी से ज्यादा घरों में शौचालय नहीं है।
जी। जी।
अ, 2011 के सेंसस के हिसाब से चार दशमलव चार फीसदी घरों में टैप वाटर, पीने का पानी नहीं, जो नल में आने वाला पानी है, वो जो है तो मैं समझ रहा हूं चमत्कारिक हो गया होगा ये, चार दशमलव चार फीसदी आज नहीं है, ये दस परसेंट हो गया होगा।
जी। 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 जी जी जी।
तो खाली Bihar में दस प्रतिशत घर में नल का पानी, नल से पानी आ रहा है। हाँ, नीतीश कुमार कह रहे हैं हर घर में नल से पानी ला देंगे।
नहीं अभिज्ञान जी, इस पे पूरी
आप दोनों साइड जो है वो लोकप्रिय वादों की अति कर रही हैं।
नहीं, वो ला देंगे। देखो, सबसे Bihar अभिज्ञान अभिज्ञान जी, Bihar की सबसे बड़ी दुर्दशा ये थी कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा न देना, एक उसको अलग से पैकेज न देना।
जी हम्म
Bihar बहुत ही पिछड़ा, गरीबी की रेखाओं से जूझता हुआ माहौल का प्रदेश है और इसमें विशेष राज्य का दर्जा न देना ये Bihar के साथ नाइंसाफी हुई है।
ठीक है, तो आप कह रहे हैं आप विकास नहीं कर पाए क्योंकि आपको विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला, आप ये कह रहे हैं।
उसी का परिणाम है कि आज तक हम बिल्कुल है नहीं हो पाया उतना, नहीं उतना विकास
ठीक है, एक एक एक, एक मिनट, जीवीएल नरसिम्हा राव और
उसके लिए
नहीं जितना हमारा
संजय सिंह कुछ कहना चाहते
जिम्मेदार आप ही हैं।
विजन था।
हैं, फिर मैं केसी त्यागी साहब को समय दूंगा। समय कम है इसलिए मैं ज्यादा आंकड़ों में नहीं जा रहा था, हालांकि पढ़ाई रोज करनी पड़ती है इस विषय की। मैं हाँ जीवीएल नरसिम्हा राव, वक्त कम है प्लीज।
या आप स्पेशल स्टेटस की बात कर रहे हैं, ये महाठगबंधन, इनके जो इनके जो मेंबर्स हैं ये खुद ही रिस्पॉन्सिबल है।
नहीं, ऐसे शब्द नहीं इस्तेमाल करने चाहिए,
हम्म
आपकी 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 ठगबंधन की एक पार्टी कांग्रेस सत्ता में रही दस साल तक और
हम्म
नहीं, अनपार्लियामेंट्री वर्ड है।
jdu के मुख्यमंत्री रहे कई साल से।
हम्म
क्या आपने एक्सेप्ट किया था? क्या कांग्रेस ने धोखा नहीं दिया था?
हम्म
क्या लालू के राज में लालू भी केंद्र में मंत्री थे, सहयोगी दल थे, आप यूपीए वन में रेलवे मंत्री थे, क्या आप Bihar के साथ अन्याय किए हैं?
हम्म हम्म
आप यही कबूल कर रहे हैं आज?
ठीक है, एक हम्म
आपने कुछ नहीं किया, आपने कबाड़ा बनाया,
हम्म
लालू जी ने ही विकास
आपने जंगल राज चलाया
ए, ए, एक मिनट, जीवीएल
किया,
और आज आपकी
नरसिम्हा राव साहब,
नरसिंहा राव,
नाकामी, आपकी नाकामी के लिए हमारे ऊपर थोप रहे हैं।
जीवीएल नरसिम्हा राव साहब, मैं संजय सिंह के पास जा रहा हूं, लेकिन आपको बीच में जरूर टोक रहा हूं कि जब भी आप लोग इस तरह की बात बोलते हैं तो BJP ये भूल जाती है कि आप नीतीश के पावर शेयरिंग पार्टनर थे, तो अपने हिस्से की गलतियों को,
कि वो गठबंधन में थी।
हाँ, लेकिन कांग्रेस थी सत्ता में, केंद्र में सत्ता में कांग्रेस थी।
गिल्ट को, नहीं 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 एक मिनट, क्योंकि एक इला-, election हो रहा है तो अपने हिस्से की गिल्ट को, अपने हिस्से की गलतियों को दबाइए नहीं।
इनको तो झूठ बोलना है।
हाँ संजय सिंह, आप कुछ कहना चाह रहे थे, फिर शिवानी कह रही है एक ब्रेक लेने के लिए, जल्दी से संजय।
एक लाख पच्चीस करोड़ रुपए की जो सहायता है, एक
ठीक है, वो, वो चीज जो
एक, एक, एक मिनट जीवीएल साहब, संजय सिंह कुछ कहना चाह
लाख पच्चीस हजार करोड़ की जो
देखिए
रहे हैं यहाँ पर।
सहायता केंद्र दे रही है।
स्पेशल स्टेटस की बात कर, करना बिल्कुल बेमानी है इस समय में, क्योंकि उसके प्रोविजंस है नहीं।
हम्म
जो मूल चीज है कि Bihar के लोगों को कैसे वो सुविधाएं मिले, जैसे Bihar अभी पिछड़ेपन से निकल करके कहीं आगे की श्रेणी में या मध्यम कतार में भी जाकर के खड़ा हो।
हम्म
मुझे लगता है कि इस समय में अनफॉर्चुनेटली अभिज्ञान जो आप शुरू में कह रहे थे कि बात हर समय जाति की होती है और जब घोषणा पत्र की बात आती है तो विकास की बात होती है। ग्राउंड पे elections कास्ट के नाम पे हो रहा है, मतलब वो कई बार आपको सुन करके दर्द होता है कि ये election के बाद कहीं ऐसा नजारा ना हो जिस तरह से कास्ट का रंग घोला जा रहा है कि किसी तरह का कास्ट कॉन्फ्लिक्ट का सिचुएशन हो, सोशल कॉन्फ्लिक्ट का सिचुएशन हो।
ठीक है, सही बात है। हम्म हम्म
हमें लगता है कि उसको भी किसी समय में Bihar को एड्रेस करना काफी जरूरी होगा।
ठीक है, मैं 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 ले रहा हूं यहां पर एक छोटा सा ब्रेक, उसके बाद केसी त्यागी साहब के पास आऊंगा, समय दूंगा, क्योंकि जिसमें मैंने कहा ना सिर्फ सरल आंकड़े आपके सामने पढ़ रहा हूं पिछले पंद्रह साल की कहानी के Bihar के, और वो गंभीर चिंता, गंभीर सवाल पैदा करते हैं उन सब लोगों के लिए जिसमें BJP शामिल है, जिसमें नीतीश कुमार शामिल है, जिसमें लालू यादव शामिल हैं, जिन्होंने Bihar को गवर्न किया, Bihar को चलाया। इसलिए केसी त्यागी जी ने जो शुरुआत में पॉइंट रखा था, ईमानदार पॉइंट है कि सबसे बढ़िया चीज होती है एक छपवा के किताब लंबे लंबे वादे की, उसको घोषणा पत्र बना के दे दीजिए, सबसे आसान काम होता है। मैं वापस आ रहा हूं एक ब्रेक के बाद। मेरे पास वक्त कम है, मैं ब्रेक के बाद फाइनल कमेंट के लिए केसी त्यागी साहब को समय देना चाहता हूं। आपने शुरुआत में एक बड़ी अच्छी बुनियादी बात रखी कि घोषणा पत्रों पर कोई ऐसा आ, कानून होना चाहिए कि वादे पूरे हुए या अकाउंटेबिलिटी का, जवाबदेही का सवाल पूछा जाए। केसी त्यागी साहब, जो औपचारिक आंकड़े हैं वो बहुत खराब तस्वीर अभी भी बता रहे हैं Bihar की। सड़क की स्थिति हो, शौचालय की स्थिति हो, पानी की स्थिति हो, नल के पानी की स्थिति हो, फिर नीतीश कुमार कौन सा क्लेम करेंगे विकास के एजेंडे पर?
नहीं अभिज्ञान जी, <clears throat> एक तो अगर आपकी इजाजत हो तो 30 सेकंड में मैं अपने मित्र नरसिंहा जी से कहना चाहता हूं कि डिस्कशन में डिस्प्रपोर्शनेट ना हो।
जी। हम्म।
अटल जी हमारे नेता हैं, उनका एक सेंटेंस सुना के अपनी बात शुरू करना चाहता हूं। एक दिन राजीव गांधी सुबह मेरे निवास पर आए और उन्होंने मुझसे कहा कि हमारा एक प्रतिनिधिमंडल अमेरिका जा रहा है, आपको संसदीय दल के नेता के रूप पर उसकी अगुवाई करनी है। मैं वहां गया, मेरी बीमारी के इलाज के लिए पूर्णतया मेडिकल सेवाएं मुहैया कराई गई और इस तरह उन्होंने एक नहीं पांच बार मुझसे आग्रह करके भेजा। मैं ठीक होता चला गया, पर राजीव ने कभी किसी को इस बारे में नहीं बताया। हम इतने दिन आपके साथ रहे, कोई छूता नहीं था आपको। उन्नीस सौ छियानवे में पता नहीं आप कहाँ थे, मैं एक राजनीतिक कार्यकर्ता था।
जी।
बाबरी मस्जिद के डिमोलिशन के बाद किसी पॉलिटिकल पार्टी ने आपको छुआ नहीं था। जॉर्ज फर्नांडीज पहली बार आए थे मुंबई के आपके अधिवेशन में आपकी अस्पृश्यता समाप्त करने के लिए।
जी। हम्म।
मैं अटल बिहारी वाजपेयी को भी आज अपना नेता मानता हूं और आदर्श मानता हूं। Bihar में कैलाशपति मिश्रा को भी मैं अपना नेता और आदर्श मानता हूं, लेकिन आप इतने बिटर हो जाते हो।
जी, मैं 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 केसी त्यागी साहब, जी जी, मैं बड़ी माफी आप सभी लोगों से चाह रहा हूं because समय नहीं है बिल्कुल भी। नहीं, मैं मैं समझ रहा हूं इसे, क्योंकि Bihar की चर्चा आज यहां पर नहीं समाप्त हो रही है। जैसे मैंने कहा कि बहुत सारी चर्चा होगी, क्योंकि दोनों पक्ष बड़े लोक लुभावन वादे कर रहे हैं और इसी से बचकर जनता को समझकर अपना फैसला देना होगा Bihar में।
नहीं हो रही है।
यही है चुनाव की सबसे बड़ी चुनौती। फिलहाल सबसे माफी, आज वक्त कम था, Bihar पर चर्चा आगे जरूर होगी।